नमस्ते दोस्तों, आज हम गोभी के पकौड़े बनाएँगे जो बहुत ज़्यादा कुरकुरे बनते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। चलिए बनाते हैं। उसके लिए गोभी को काट लिया है बड़े बड़े पीसेज में। अब इनको अच्छे से धो लेना है। धो के एक कढ़ाई में पानी ले लिया है, उसमें नमक डाल देना, हल्दी पाउडर डाल देना है। पानी को अच्छे से खौला लेना है। पानी खौल जाए तो इसमें गोभी डाल देना है। बस पाँच मिनट पका लेना है, जिससे गोभी अच्छे से पक जाएगी। बहुत ज़्यादा इसको नहीं गलाना है, बस हल्का सा नरम करना है, जिससे पकौड़े बहुत टेस्टी बनते हैं और कुरकुरे भी बनते हैं और गोभी बहुत जल्दी पक जाती है। अब बेसन ले लिया है, उससे आधा चावल का आटा ले लिया है, अजवाइन और जीरा ले लिया है, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ी सी लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, नमक, थोड़ी सी हींग डाल दिया है। अब अच्छे से मिक्स कर देना है, बढ़िया सा घोल तैयार कर लेना है। गाढ़ा घोल ही तैयार करना है, तभी टेस्टी पकौड़े बनते हैं। पानी डाल के अच्छे से फेंट लेना है। देखिए फेंट लिया है। अब इसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट डाल दिया है और धनिया पत्ती डाल देना है। इससे बहुत टेस्टी पकौड़े बनते हैं। अभी ये बैटर गाढ़ा लग रहा है, थोड़ा सा पानी और डाल देना है। देखिए बढ़िया सा फेंट लिया है। अब इसको एक साइड रख देना है। अब गोभी चेक कर लेना है। देखिए गोभी भी उतरा गई है, बढ़िया सा पानी में पक गई है। बस इतना ही पकाना है। अब इसको निकाल लेना है और ठंडा कर लेना है। आजकल ठंडी का मौसम है तो बहुत जल्दी ठंडी हो जाती है गोभी। देखिए बढ़िया से ठंडी हो चुकी है। अब इसके पकौड़े बना लेना है। बेसन में इस तरह से डुबो देना है गोभी को। बढ़िया सा बेसन चिपका लेना है। अब गरम तेल में डाल देना है और इनको हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है, थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है, जिससे अंदर तक बढ़िया सा क्रिस्पी हो जाते हैं पकौड़े, तो खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। चावल का आटा डालने से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी होते हैं। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो ऐसे भी चावल पीस के गाढ़ा घोल बना के बेसन में डाल सकते हैं, उससे भी बहुत टेस्टी बनते हैं। आटा बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस चावल को भिगो देना है और गीला पीस लेना है और बेसन में डाल देना है। ऐसे ही दूसरे बैच के पकौड़े तैयार कर लेना है।
देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं पकौड़े। अब इनको भी पलट के बढ़िया गोल्डन होने तक पका लेना है। बढ़िया लाल लाल तल लेना है। देखिए कितने अच्छे बढ़िया से तल चुके हैं ये और कितने क्रिस्पी दिख रहे हैं। दोस्तों, आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।